कि कल्पना की उपर्ज मातर है और इसका किसी भी व्यक्ति विशेज या स्थान से कोई सम्माइब नहीं है हु कर दो झाय स्वोड़ती झाल ए पटिल चेकर कब से बढ़ी है इधर देखा क्या पता नहीं तब मैं भी आया अभी आया तमाश है फिल्म है क्या देख रहो चलो तमाश है क्या चल निकलो निकलो चलो ए यह ना करो ना चल चलो निकलो आइड़ यह पटिल काई सब नस चल रही है काई रे अम्बुलंस कुटे है तरीका पाउचान के बाद आएकी अम्बुलंस किदर अम्बुलंस पोन किया की नहीं वापस वोन करो साब फोन कर दिया था कि यह रहालो पाई रफा करो वोन पही यह रहालो निकलो इन वाम साब कर वोन क्याक्यätt रहालो न सोफे कि आ Bürger को करता चल वहालों कि डवे पोनborर से में आए-खावी अब एक खास खबर आज सवेरे ही एक अज्यात विदेशी महिला को अर्ध नग नवस्था में पाया गया जहां तक हमें खबर मिली है इस महिला का बलातकार हुआ है और अब इसे सिविल लाइस होस्पितल ने जाया गया है हमारे समात दाता निलेश जहा की ये रिपोर्ट है कि अब करें अब करें अब आज बोलेगा इदर मैं समझ नहीं रहे अब एक उत्रया बोला थाना तुछको उसको ठीकाने लगाने का बच गई तेरी हो अम्मा अब लग गई अब लग ये पहली हो में बाते मत करें यार किसकी बात कर रहा है समझ में नहीं आ रहा है अरे वही फिरंग छोकरी क्या बोला था तुने इंजेक्शन का ओर डोल देंगे साली मर जाएगी साली बच गई अब निकलेगी हम लोगों की अर्ती साला बुरा अफसारे तेरे पे भरोसा करके अरे बाव बाव मैंने तो दिय क्या था अरे इंजेक्शन अरे चुप साला जब देखो तब पक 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 करते रहता है अरे अरे भाव कैसे बच गई है साली अंग्रेजन मेरी बात कान खुलकर सुनना निया पता लगाओ कहा है और ठीकाने पोचा दे नहीं तो मैं तेर को ठोकता लूँगा समझा अरे बाव सुनना एक काम करते हैं तु काका से बात कर वो जरूर कोई रास्ता निकालेंगे जब साला तुझे आइसा चंब्री कितर का लेते वक्तों बहुत बड़ा शेर बनता है ना अब भटी साला तेरे से कुछ नहीं होगा मुझे कुछ ना कुछ करना पड़ेगा राग फो दे चल रख फोन मैं बात करता है बाबा से बाबा फोन उटा अब कितनी बार बोला काम के वक्त कुछ नहीं मंगता है अरे अरे और बाबा बाबा बहुत अरचेटे बाबा दो मिरीट बाबा बहुत सेलह अरचेटे बाबा फोन रख राख शेट शेट अ değer अगली वारिस ने वेज़ा तेरे और जाने दो ये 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 पार दूज मिलने वाला थुझे तुझे तश्मी क्या हो गया है तुझे अगली बार इसने बेवजा तेरे उपर हाथ उठाया ना तो उठा जाड़ू और उतार इसकी आर्थी मैं दिखती हूं जा डॉक्टर के पास जा और वो दिदी को मेरा नाम दे लेना अच्छा ठीक है उनको दिखागे ही घर जाना और तू चिंता मत कर मैं हूँ जा तू यहीं खड़ा रहेगा हां लेके जा उसे और नंदू एक बात सुनले तू अगली बार तू नहीं हरकत की ना तो मैं तुझे कभी नहीं करेंगे मैडम जी अज के बाद अपने बीबी को कभी नहीं मारेंगे जल्चा मैडम जी आपने तो लाफ़ाई लगा दिए लाफ़ाई कि बखेर समझते है क्या यह साले जिसको जो भाशा आती है ना उसी भाशा में समझाना चाहिए औरे वॉलियूम बंद करो यह जो जो ख़गे मैं इस महिला का बलातकार हुआ है और आभ इसे सिविल नाइस होस्पितल लेगाया है है नहीं कहोँरे सम्वाब्राण तेखोरे साल टीवी को टो तो रे पैपर आप जैए कर लोग आप पया जा आप जी शन्वा देख्षा और देखो तो रहे हाथ हरवानियत की काट डालना चाहिए निसमका अरे माडम जी ये क्या बोल दिया आपने क्या गलत क्या बोला वही चा तुने सुना सुनी एक काम कर ये देख सिविल हॉस्पिटल में एडमिटर है तु आजा जा ची हॉस्पिटल जा उसके बारे में पता क अब इतनी गर्मी है तो नीम पिया कर नीम ठंडा हो जाएगा क्या जरूरती रेप करने की लड़कियों कुछ होड़ता नहीं अब क्या आपने बाप की वजाएगा ये अपोजिशन वाले एक मौकी की फिराक मैंज़ता है समझा क्यूं मेरी बनी बनाई इजजत हाक में मिला रहा है देरों लड़कियां है स्वागरात मनाने के लिए पकड़ता मना लेता हाग बज़ा लेता हम उठा नीचे कभी कभी तो लगता है कि तू मेरी उलाद भी है या नहीं हम उठा नीचे कर तो सोच ने दे कुछ निचे है हलो कमिशनर जोशी बोल रहा हूं नमस्कार सर सर कुछ काम था तो बुला लिया होता जी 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 सर अब बिल्कुल बेफ़कर रही है मैं खुद देखता हूं एक गंटा और कोई केस आएगा नहीं तो अच्छा है बंचो तो आपे एक मिनिट है अलो इंस्पेक्टर वागले या तेरे एरिये में जो फॉर्णर लड़की का रेपकेस आया ना उसे उल्टा क है उस लड़की पर इम्मॉरल ट्रेफिक का केस डाल दे बश्णी ने चाहिए प्रूव यह हो कि यहां फ्लेश ट्रिटिंग के लिए आई जाना चल्ड फोन रख जाइन सर नमस्ते ताई अली पनवदी चाहिए ला रितू चोटु का तिरा अंधर सो रहा अच्छा चाहिए लाई जा पटिल यह सर यह दिमाग चाटने वाले दिमक आ रही है समाज का बोजा खंदे पे उठाए कुट्टे से भी तेज नाके इसकी तो यह काम कर इसका समाज का बोज कंदे से में उतारूं बिच में आके टपकना और बड़े साब ने बुलाया गड़ा तुला यह सर निक नमस्कार पाटिश जी नमस्ते नमस्ते कैसे हैं आप आज किसके बैंड बजाने आई हो आप तो जानते ही हैं वागली जी बैंड तो हम जूटकी बजाते हैं हमीशा सच को तो गले लगाते हैं आपने हमें गले कभी नहीं लगा लिया उस दिन हलक से कुछ नीचे उत्रेगा नहीं सांस लेना दुश्वार हो जाएगा क्या क्या चल रहा है मतलब खुले आम ऐसी लड़कियों को अगवा कर लिया जाता है बलतकार होता है कच्रे की पेटी के पास भेंग दिया जाता है मतलब सत्या जी आप तो टीवी न्यूस के एंकर की तरह धाड़ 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 बोले जा रही हमरी कुछ सुनेंगी यह प्रोस्टिटिशन का मामला है यह बलतकार ही नहीं यह लड़की अपनी मर्जी से दुसरों को खूश करती है यह इसका धंडा है हमारे पास प्रूफ है अच्छा किसने किये कंप्लेन उसके सुसाइटी के लोगों ने वह भी कमिश्णर के ओफिस में जाके कमिश्णर के स्ट्रिक्ट वार्निंग इस केस में तुरंट कारवाई की जाए वाधिये बात बताए है आपके इलाके में तो आए दिन इतनी घटनाए होती रहती है इतनी फुर्थी तो आज ता कभी निदिखाया आप लोगों ने यह कमिश्णर इतनी दिल्चस्पी क्यों ले रहे है इ तो यह लड़की मतलब गई किसके साथ यह मिनिस्टर के लड़की के साथ और भांजे के साथ मतलब ऐसा सुनने में आया है सत्या जी मैं आपको पलपल की खबर देता रहो यह लड़की कहां गई थी किसके साथ सोई थी किसके साथ दारू पी रहे थी बोलाना वो धंदा कर रही थी हम तो मतलब लड़की का बयान तो आप लोग ले चुके होंगे होश में आने दो पता नहीं कौन-कौन से ड्रग्स लेके बैठी है लेकिन आपको बड़े साब बुला रहें को मैं आ रहा हूं यस सर्ट्या जी होश में आने दो बैयान भी लेंगे हम हलो कि सद्र कि मिलने आरे हूं एक जरूरी केस है एक विदेशी लड़की का बलातकार हुआ है मिनिस्टर जोशी के भांजी और बेटे सशंग की इसलिए मैं चारियों के एक बड़ में आपसे अब तुम्हें काम करो, किसी दूसरे वकिल को देख लो, प्लीज हलो, दत्या जी बेब अरे, यहां क्या कर रही है? अरे तरही, अच्छा हो गया आप आगए एक्तम येडी है ये लड़की, जिस तरीके से बेब कर रही है अरे, बट क्या हुआ है? अरे, चीजे फेक के मारे है ठीक है, मतलब यहां है ना, चल्ट हाँ, सुनो, थोड़ा संभल के ताई, कुछ भी फेक के मारे गी है अरे तो चल्ट स्वरी हाई मया मया हाई मया, इस सत्या सत्या देश्मुक हाई मया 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 आ आ पिर्ण मया मया समझ भी नहीं आ रहें यह चानक डदाशी को हो क्या है डदाशी I'm sorry, यह क्या हो गया आप नहीं चाहिए बहिया, आप आप केस क्यों नहीं लड़ेंगे हमारा, देखो सत्या बाल की खाल निकालने से कोई फाइदा नहीं है, छोटे मोटे केस में लड़ लिया करता था, लेकिन यह तो वैसे ही है जैसे हाथी और चीटी के लड़ाई, और मैं हाथी के पैरों के नीचे नहीं पढ़ना चाहता, और तुम चीटी किसे बना रही हो, अच्छी तरह से जानती हो, तताची यह आप कह रहे हैं, सत्या सारे आदर्श हवा हो जाते हैं, जब ताकत का तोफान सामने दिखाई पड़ता है, जिन लोगों के खिलाब तुम यह के अच्छी नहीं बलकि ताकत के आका है, तो, हामें जानता हूं के उस बिदेशी लड़की के साथ भलतकार हुआ है, जुल्मुआ है, लेकिन यह भी तो देख, लॉंडे किसके हैं, मिनिस्टर के, सत्या मेरे भी दोजवान बेटिया है, और मैं अपनी आखों के सामने उनके अच्छी नहीं तेख सकता, मेरी मानुत तुम इस पचड़े में ना ही पड़ो तो अच्छा है, तो आप, ददाजी, ददाजी, एक ब्रून मेरी बात सुनिया, प्लीज, सत्या, जरसल तुम्हें वकील नहीं, बली का बकरा चाहिए, वरसवा में एक पावभाजी की दुका अच्छान है, किसी से भी पूछ लेना, सीता पती शुकला, सीता पती, हाँ, सीता पती शुकला के बारे में, लेकिन सठिया गें तदाजी, पावभाजी वाला बीच में कहां से आ गया, ताई, एक बार कोली बाड़ा चल के तो देखते हैं ना, सोनी तू भी ना, चल, वो स तो एक तो यह सामने थेख, सामने जिए कोया आँ, छलो एक पुछ द की में लेकिन ए अचलो कोई पूछ पलोगाया कोई पावभाजी का नाम रखताए है। पलोगहतीज़ का पावभाजी आतल से ओप मिलना था ए उपावभाजी दा पने मिलना था सब्सक्राइब एक तरफ एक तरफ रखना पॉटर जब देखो तब यह रेडियो चमगाला के ज़से थान पर जब करें ची नमस्ते सिता पती जिया क्या मरियल जिन्स बोन आज प्लेट साफ भाईगी होगी होगी से जल्दी दो आप से कुछ बात करनी थी क्या बात हो सथी तो देखे मडम धंदे का टाइम है विट टाइम खोटी नहीं करो पाव भाजी खानी यह तो खाओ नहीं तो निकले आँ से अब कैसे बात करूं इससे मैं जर्ण नहीं है अजूबा इसरा रेट्यू जी थैंक यो और यह बताई कि यह क्या है दफा थीन सुदो चारशूबीस आर्टिया वक्राइब के पेशे से जनाब वकिर है और एमांडारी की साइकल पर होगए सवार अब इमांडारी की साइकल पाइडल तो नहीं हो था पेशे से साइकल को डखका लगा है अब बल यह है कि पेशे से हम है जूनियर लॉयर्ट ए रेडियो स्टेशन इधरा तरकी देखे नहीं लगे उसको एफम सुनाने ने और दो ए रष राव्न आ खाव्न ए रव्ट ए रव्ट प्वट प्वट व्ट व्ट किए तो भाइग की सैना वर बंजी का चाहती हुए था यह चाहती हो कि आपक विदेशी लड़की का केस लड़े मिनिस्टर जोशी के बेटे और भांजी ने मिलके उसका बलातकार किया है देखिया मैं जानते हूं आपके बारे में आपी ने अमीना बिगम का केस लड़ा थार हो गया कि मुझे किसी केस में कोई इंट्रेस्ट नहीं है मैडम आप से निवेदन है कि आप मेरा पीछा करना बंद करें एक मिनिटा प्लीज मेरी बाप सीथा पदी पागल हो गया चालीज रुपया किलो इतना महेंगा अरे हम सबसी खरीदने आए सोना नहीं करी ना क्या है वे मा कसम यार यह समा सेवी का ना अभी हम इसका सर फोर नहीं कि देखिए मैडम जी अगर आप हमसे वही बात करने आई है जो आप कल करने आई थी तो हमारा जवाब हमारी दुकान पे आगए अभी मार्केट पे चलिया हम आपके ऊपर इव टीजिंग का मुकदमा दायर कर देंगे दफ़ा 294 के तहता आप चैह मैने के लिए अंदर जाएंगे यहां हो गया मैं तो सिर्फ कांदा खरीदने आई थी चल सोनी आगे से लेते हैं यहां तो सबस करनें सो कि कह आगए चुकुछ मुझे इस केस में बिलकुल इंटरेस्स नहीं तो तुम्हें इंटरेस्स नहीं है इस केस में ना सही से अगर मिले तो तून ने तया कर लिया कि कि जस्टिस मिलेगी ही नहीं चाहे कोई भी केस हो लुग तुमने अमीना वेगम का केस हैंडल किया है मैं जानती हो लेकि जानती हो जानती हो ना उस लड़की के बाप ने भरी अदालत में चंद रुपयों की कातर अपनी बेटी को वेचा कहा दिया और उस लड़की को कर रही है कहां जाएंगी वो सीता पती जब तुम जैसे लोग जिनका जमीर आज भी जिन्दा है जो इमांदार है वही अपने हाथ खड़े कर देंगे तो क्या करेंगी अमीना है मैं तो कहती हो हर घर में एक नएक अमीना होगी जो अपनी जानतेने के लिए तयार है क्योंक एक अदमीना तुम्हारी खुद की ना हो अपनी ना हो तब क्या करोगे अपनी जिल्मदारियों से रहोगे तुम बहुत बोलती हूं लेकिन सही बोलती हूं तुम्हारे माता पिता ने बिल्कुल तुम्हारा सही नाम रखा है सत्या सला सत्या हताश हो सकता है लेकिन पराज यह काई मैं चलतीम तर्स पचे, कल आप उनकी गोली, बंदूग की गोली पिक्चर पांडे के हम लोग जो बातचीत कर रहे हैं वो लोग सुन रहे हैं कॉन है बुडबक मतलब मैं जो अभी बोलूँगा वो भी सब सुनेंगे यह सब तो पोच रही है यार गाना तुब बताओ को से सुनना चाहोगे अबे सालेफ पांडे मोटे स्वाट अरे भया आप रेडियो में का कर रहे है मैं कब्चे संदास में बैठा हूँ पहेंडिया आणी लेकर रहे उपर अठे कसम यह भी ना यार तो चलिए मैं आपको अगला गाना सुनाता हूँ सिर्फ और सिर्फ पिक्शर पांडे के साथ मैं हूँ अनुराग पांडे हे भैवार कमिशनर कोई मच मच नहीं मंगता है एलेक्शन सर पे आप परिशान मत हुए सर चार शिट दाखिल हो चुकी है एक घंटे के अंदर वो लड़की सलाखों के पीछे होगी बाग ले अब उन्हें क्या बोला तब प्रिंदा प्रिंदा अश्डा लो मैं नहीं पहचान नहीं नहीं है क्या मतलब यार पहचाना नहीं भाकालत करता दा यार मैं अधा मत्थोडी करता ता यह एड़ी अधान चलो खुम्हाओ पूसे हां। है अट्छो हुआ वो सम्क्राइब मेट मैया एषिदा एषिदा? यह वाँ थैंक्स यू सिट यह इए यू सिट यह इए झाल एषिदापती यह जो जो आए अभी तुमेंस करना है कि वो Hello Oh Maya Hi Maya Hi, how are you? Hi, that's Sita Patti He's your lawyer Hello He'll be fighting your case Please, sit Thanks Uh, Maya Well as you know We are going to fight your case Uh But You see we need to know exactly what happened I don't want to talk about that I know it's tough Maya Maya please Look I I know It's going to be difficult I told you I I Have Gone through it myself I understand But Please Maya We We can't do anything If you don't cooperate I was performing that night Yeah And I don't know even When these guys came there And Have manuel Joe Lew He And He He She मेरा सूफी इश्क है माहिया मेरे उसमे से त्र महकता है हाँ मेरे रूप को चांद तरस्ता है महका मुश्क है माहिया मेरा सूफी इश्क है माहिया तो मुझे ये दिला दे समजमा संद सजती रहे केली गेली जमे पेकरन की तरा धूप बनके बिखरती रहे केली गेली जमे पेकरन की तरा धूप बनके बिखरती रहे फिर दोश हूँ मैं मद होश हूँ मैं मेरा अक्स नचो मेरा सूफी इश्क है माहिया मेरा सूफी इश्क है माहिया मेरा सूफी इश्क घाल और जब जुड़ एफ तड़े करे दो लुड़े में। का अपन इघर बैटे रहा हुआ यह टूहरा है का अपन पून एफ न बढग कर दो लुड़ा है कि अपन इडर बैटे? लूज नाओ झů आँ नहीं गर कि वडोव, वह तर रेती है देशन दूंण दुक्त करना है जाया थब भी नहीं दुक्त है किल एप लिए और नहीं एपर रान, मैं श्ट बेखार एप्टूरा जय दुक्त है कि अज्यू है जद दुक्त टा मुदिट आप उप टेश्ण कंवा, सब्सक्ट पावा देश्टेशन दूट् एक पूर्ट रॉक्स पूर तो नहीं है । मेरा थोड़ा क्या थेख रहे लादू बूट रहे थर से श्री सुर्षा लॉप यू नो मैंट आशक पूर विस्की युठ युठ अर्युड़ युठ टेर जारी लिये बैट वन रिंक माय युठ यह वारे विठ्थला तेरी माया I am Makran Joshi son of union minister Sharaj Joshi the kingmaker here you don't smoke? no, it's bad how you Maya? Maya is actually quite common name in my country Maya कितनी गुरी है तेरी काया मेरे दिल को तेरांगंगभाया what are you saying? praying for you okay I say good okay Maya you me party in my bungalow no thanks I'm not that kind of girl काई बुली त्यमायला वंली स्टेड़ी करने पड़े oh I'm sorry sorry it's okay you're actually funny guy you're actually funny guy cheers cheers Maya ji now speak a talk about her what? you are good what does it mean? it's the mother she says you're must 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 yeah And what does it mean? well Maila वह गल तो तो वह पड आप आल रप्षीज़ ऑस बंग एकम जहकास रखते लुट आफ वह प्रॉट वह बर्क के एग रिक लेगा वार लेकाल छो को को नुट oh what happened . ? ? it's okay I'm so tired I take you . Don't worry . Don't worry . don't worry . . . Don't worry. don't worry . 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 it's all I remember I really can't recollect now anything more Wow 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 हाँ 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 पालटी शुरी हो गया हमें इन्वाइट करते क्या भी करता आपका हाँ मिस्स माया माया जॉन्स इन चला मारे सब्सक्राइब यू आप तो कम इतास जिस वन सेकिंड क्या चार्च क्या लगा रहा अंडर इम्मोरल ट्राफिकिंग एक 1956 अरे पाटिल याला कुटे तरी बगित लारे होई सब्सक्राइब वर्सवाद पावभाजी वाला है ना वही है आ तबी तो बोलू पावभाजी वाला वकील है या वकेल साब मैडम को बताओ क्या पावभाजी करते-करते भूल गए वकालत है इसकी जरूवत नहीं है बागल याला के पेपर से किष्यों माजंगे पेपर से वाह बरी गुट बरी फास्ट है इंसपेटर एला एंस्पेक्टर द्री यॉड ईसाओ इन्सक्राइब पुल्या ने श्मया बहल भी ने जेए। वांड़ रास्टेड आ पुट देम इन जेल य। अट ला इन्सी आर्थिम न पहले बॉल में छक्का शेर कितने भी दिन चुप रहा है भागले साब शिकार करना नहीं बूलता है तो इंस्पेक्टर भागले अब भी भागले चलो जमाना बदल गया है सर उस लड़की का मेडिकल चेक अप हो चुका है ये जोशी और ये पाटिल दोनों का ठपा लग चुका है पता दो लग ही जाएगा खेर ये सावा मुझ पे छोड़ देजिए मैं समाल लूँगा वैसे ये बताईए के अपने लिए केस लड़ कौन रहा ह है वो मुद्टु स्वामी है अपना वकील बहुत होश्यार है करेगा ठीक करेगा समालेगा सब साब उस लड़की का वकील भी बहुत होश्यार है वो सोशल वर्कर है न सत्या देश्मुट ये सत्या सत्या मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता समझा कोन लगा उसको तो जोशी बोल रहा हूं। Mr. Muthu, please start the proceedings for today. My lad, मेर मोकिल Makran Joshi और नाना पाथिल पे इल्जा में की उन्होंने इस वाइदैशी लड़की पे बालतकार किया है इस क्या नाम इसका? Sir Maya Miss Maya को Cross-Examination के लिए क्या आपके विए. Permission granted. Thank you. Miss Maya So do you remember Who was the first one who raped you between those two sitting there? No. I was drugged. I was semi-conscious the whole time. You were semi-conscious the whole time? May I ask the second question, sir? Can you tell me where did you meet my client? I was at the bar after my performance. Makarang Joshi, he came to me and wanted me to join to have a drink with me. I didn't suspect anything. Because they are good people. Why will she suspect, sir? No, that's a lie. In fact, she gave the signal. No, that's a lie. Of course. In fact, sir, I think they did not force her. She, she enticed them. She kind of gave signal, smiling, all that, sir. Wasn't it some kind of inviting? Objection, Your Honor. I want to ask a question from my friend, Mutthu Swami. Is it a pleasure? It is a pleasure. Thank you. I want to ask you, I want to ask you, and ask your wife. What is she saying? What is she saying? What is she saying? What is she saying? I have read. Yes. So? तो आप दोनों एक साथ किसी जलसे में, ओ, फंक्शन में, गए हुए हैं, और वहाँ पे आपकी पत्नी, दूसरे मर्दों के साथ, हस-हस कर, मुस्करा-मुस्करा कर बाते कर रही हैं, तो इसका ये मतलब हुआ कि वो लोगों को इंविटेशन दे रही हैं, कि come on, you can have fun with me, you can enjoy, कर रहे हैं, बिल्कुल, मैं भी तो यही कह रहा हूँ, सर, कि कितना बेहुदा सवाल कर रहे हैं, आप, your honor, जब यही सवाल मैंने मुद्धु स्वामी जी से उनकी पत्नी के बारे में किया, तो बेहुदा हो गया, लेकिन वो यही सवाल मेरी क्लाइंट के साथ बार बार गर किसी महिला का किसी पुरुष के साथ मुस्कुरा कर बात करना उसके दुश्चरित होने का प्रमाण नहीं है कि मेरी क्लाइंट माया ने मकरंद जोशी और नाना बाटिल को खुद ओफर दिया साथ में चलने के लिए पॉइंक नोटेड थैंक यू यू में गों मिस माया मैं देशी अड़ा बार का वाइटर को बुलाना चाहता हूं उससे पाई तो चलेगा कि मैडम का मिस माया का मैरा क्रेंड के साथ कैसे रिष्टत था इजाज़त है शससे नहीं करें तो अष्ट तो रोड़ा श्राइशा अग्णाव टू अचाहता है उस माडम कटुम ड़का हाँ अग्शा ए उस माडम का टूम तो लाट बार में देखाथा ता नहीं आट पर्फॉमेंस की आईथी अज़ शवाटी य और हमारे अग्या साबसार पाइँ तुम जा सकता हु. Thank you, Saaf. That's all, Your Honor. No, that's wrong. It's bullshit. This man is talking rubbish. He is a liar. Order, please. Well, just calm down. Mr. Sitapati, आप प्लीज अप्ली अमख्किल को समझा दीजीए के अदालत में इस तरह के शब्स करना, अदालत की तौहीन माना जाता है. I'm sorry, my lord. Next time she does that, I'll book her for contempt. I don't want to go to the witness box. Please be calm. I'm here. Miss Maya, if you wish to say something, please come to the witness box and say so. I'm sorry, Your Honor, for my behavior. I have been regular with my friends to different bars from past three months. And I have always avoided socializing with other guys. this guy forcefully sat at my table. I guess I just wanted to be nice. Since I know that I'm an outsider. Is it wrong that I was just trying to be nice? Your Honor, you may go. Your Honor, if my client, Maya, Makranda Joshi and Nana Patil have gone with her own purpose, and she's got a picture of the CCTV, so that the CCTV footage will get us from the CCTV, so what do you want to see? What do you want to see? the CCTV footage, so that the CCTV footage has come with me. I want to see you. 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 पूटेज तो बरामत किया है, लेकिन सर आपको तो मालूम है, बार के अंदर के CCTV फूटेज में दुआ होता है, रोष्टी कम होती है, तो ठीक तरह से कुछ खास दिखाई नहीं दिया, लेकिन ये लोग सुरक्षा की दृष्टी से में गेट के ऊपर एंट्रेंस पे भी CCTV कैमर कितना अनुकूल सब कुछ बना दिया गया है न, अंदर के CCTV कैमरे में कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, क्योंकि वहां दे रहा है, बहुत सारा दुआ है, और बाहर का CCTV कैमरा, एक दिन पहले ही खराब हो गया, सबसे पहले तो ऐसे किसी भी बार का लाइसिंस रद्ध कर देना चाहिए, जो सुरक्षा के नेमों के प्रती लापरवाई बरते हैं, अदालत पुलिस को आदेश देती है कि इस मामले की पूरी चानबीन करें, और अगर मालिकों की थरफ से कोई लापरवाई हुई है, तो सबस्पर उचे कारवाई भी करें, आप जा सकता है, जी, माय लाड, कहिए, माय अकर क्रास एग्जामिनेशन के लिए वाइटनेश बाक्स में बुलाना चाहिए, परमिशन ग्रांटेट, इस याज, यास, यह आइणर्वर, माय अकरन ए, कौन ऐसा आईणर्वर पेहनता है, यह कोई शरीव घर का लड़की तो आईसा आईणर्वर नहीं पेहनता है, यह पेहनता है, बैना घो देख tanto anything, और मुझा है चर्फ विछ एहानस्ट 20 स्जामिज हाएक है, nove लास 20 जार्ञान सवबे कोॉफ नहींहें पहना है यह पॉन्षांता है अब धंद मॉली अपना क्लाइंट को रिजा सेटाए लुबफ कर आप समझ दो दो नहीं हो ता कि रायपkiegoगार्यी्ष मिद्ना आइसा लूंग हीुग आईसा लूंजरी लब लांजरी सर्क आइसा लॉंजरी पहना इने इन्हें जिए किस अश्राइब इस अश्राइब आम्सुरी यार आप कमालो यार आप वकीलो के बाबा आप चंडी से इंसान का चरेतर बता देते हैं आप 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 सोड़ आप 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 सोरी यह रहाँ है शुकला प्लीज एक नियायती व्यक्तिके सवाल करना चाहता हूं इजाजत हैं अगर उनको यह नहीं हो तो पूछ सथे सर आप कौन सी चड़ी मेरा मतलर है इनर्वेयर पहनते हैं राक पर इसका इससे क्या लान दना वाह राक उसमें जो एड दिखाया जाता है जिसमें लड़के के पूरे शरीर के उपा लिपस्टिक के निशान है तो कुछ आपकी भी वैसी ही हालत होती होगी इनर्वेयर पहन के यह कहें कि जब भी आप यह चड़ी पहनते हैं तो आपकी वी उस लड़के के जैसे दूसरी महिलाओं को कुछ करने की इच्छा होती होगी जैसे आपकी चड़ी से आपके चरित्र का पता नहीं चलता वैसे ही किसी लड़की के इनर्वेयर से उसके चरित्र का पता नहीं च तो संसार भर की वो सारी कम्पनियां जो महिलाओं के लिए फैशनेबल इनर्वेर बनाती हैं एक हिसाब से प्रॉस्टिट्यूशन को बढ़ावा दे रही हैं है न मुथ्धु स्वामी की यह राय यदि उन कम्पनियों के कानों तक पहुच जाए तो विश्वास कीजिए यह स यह कहते हैं कि इन्होंने ऐसे इनर्वेर सिर्फ अंग्रेजी फिल्मों में देखें यह रहांनर ऐसी कौन सी फिल्म है जिसमें सारे के सारे करतार पूरी फिल्म में सिर्फ चड़ी पहन के गूम रहे हैं कि मेरे 20 साल की वैवाहिक जीवन में 20 years sir yes thank you मेरी पतनी ने आज तक अरी आपका व्यक्तिकत मामला इसका इसके से कोई तालुक नहीं है लॉंजीरी से किसी लड़की के ऊपर लांचल लगाना ये कुछ और नहीं इनकी व्यक्रत मान सकता का प्रमाल है जो चंटी के आधार पर इसके जर्ट का आंगलत करना है इस वाइकरत परवर्टेट से गि भाई कि अलब है हो lee-dancer का बातल और आ अर अरई भालेट सिरां में अधिन穴 मैं अदी नंगीनि रहे है कि आधिनार न bod II से कैता है जा इने प्लेट टार्टीम है ड्यक्टीज़ी के तोर लॉष ये चल आधी जा है श।र प्रल्इव कि अहीं बात्सेटीज़ी ए मैं How dare you call me that, how dare you, this guy, raped me here, in your country, and you call me a prostitute. Order, please. Your Honor, I would like to ask a question about Makarandu Joshi and Nana Patil in your house. इजाज़त है. यह लॉंजरी आपकी गाड़ी से बरामत ही? हाँ. वहाँ कैसे पहुँची? पहुच गई होगी? पहुच गई. Your Honor, मैं बताता हूँ कि यह लॉंजरी वहाँ कैसे पहुची? मकरंदu Joshi और Nana Patil ने देशी अड़बार के अंदर से नशे की हालत में माया को अगवा किये. यह जूटे, उस रात यह इतनी पिये ली थी, कि पूचो मत. और ना जाने क्या-क्या इंजेक्शन भी ले रही थी. जच साब, आप इसकी यह भुली-बाली शकल पे मज जाना, एक नंबर की नशेडी यह हम इसे हाइवे ले गए और हमारा काम खतम होने के बाद हमने इसे छोड़ दिया. किया खतम होने के बाद? काम खतम करने के बाद हमने इसे छोड़ दिया. काम खतम मतलब कौन सा काम? हमारा काम. मतलब सेक्स. जैसे आप बोलो. तो आपने उसको पैसा दिया था? हाँ, दिया था ना. कितना? अरे, किती दिले होते रहे? दिया था के नहीं दिया था? हाँ, नहीं दिया था. पक्का नहीं दिया था? नहीं दिया था. मतलब सेक्स करने के बाद अपने माया को पैसा नहीं दिया. अरे, किती बड़ा बोलू. नहीं दिया, नहीं दिया, नहीं दिया. पॉइंट टू भी नोटिड माईलॉट कि ये रेपिस्ट हैं क्योंकि इनके साथ सहवास करने में माया की कोई मर्जी नहीं थी इन्होंने माया को सेक्स के इरादे से देशी अड़बार से उठाया Your Honor मायरा काबिल दोस्तो मायरा क्लाइन को राइपीस बोल दिया लेकिन जरह ये माईडिकल रिपोर्ट आप देख लेंगे जब ये मिस माया सड़क पे पाई गे थे उनका बाड़ी में कोकेन था आप मैं मानता हूं कि उसके खून में ड्रग्स मिली और इसलिए मैं कहना चाहूंगा कि जो खुद ही ड्रग्स में थी वो कैसे बोल सकती है कि She was right बिल्कुल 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 मैं मानता हूं Your Honor के माया के खून में बहुत मात्रा में ड्रग्स पाया गया लेकिन ज़रा देखिए एक अकेली बेचारी निहत्ती लड़की है और दो गबरू जवान अगर जबरदस्ती उसको ड्रग्स के इंजेक्शन लगा दें तो वो क्या कर सकती है Your Honor मैं अदालत से दर्ख्वास्त करूँगा कि मुझे कुछ वक्त की मौलत दी जाए और साथ ही अदालत से प्दार्त ना करता हूँ कि इन दोनों के खून की भी जाचो ताकि हमें पता चल सके कि यो दोनों ड्रग्स के हैवी चुल यूजर है या नहीं ठीक है अदालत अगले महीने की पंदरा तारिक तक मुलत भी की जाती है दर्म्यान अदालत पुलिस को आदेश देती है के इस के संबंदित जितने भी सुबूत हैं वो अगली हीरिंग में पेश किये जाए अदालत पुलिस को ये भी आदेश देती है कि इन दोनों अक्यूस्ट के खून की चार्ज की जाए ताकि ये पता चल सके के ये लोग हैबिच्वल रग यूजर्स है या नहीं थाइंक यू दौट इस अजर्न तिस फिफ्टींथ अफ नेक्स्ट मांथ अच्छा है मुट्व अच्छा कर रहे हो और थोड़ा सा महलो उनको समझाओ गदों को करते हैं कर लेंगा अरे मुट्व साब हां गोट का और इसको एरेस करना बढ़ेगा अरी कमीशनर से बात कर लेगा तुम चिंदा काई को करता हैं डेफिनेटली हां चलो उल्लू की तरह आखे फढ़के क्या देख रहे हैं सोच रहे हैं तैरा क्लैन को आज नंगा किया कोट में नैक्स टाइरिंग में तेरा चट्टी उतारेगा बारा बरी कोट में दस जनम लेगा ना तब भी यह नहीं कर पाएगा मा कसम अगर कोट की हेरिंग नहीं चल रही होती न तो नंगा करके मैं तुझे सडक पे दोड़ा दोड़ा के मारता जाने दे मुथ्तू जाने दे किसी आनी बिल्ली आई है खुजाने काका खंबा नोचने आ वोई वोई नोचने निकलना पतली गली से ने तो खाएगा फटके बेटा पड़ेगी तेरे को पक्का लड़कियों के साथ आयाशी यही तेरी कमजोरी है ना थे काला कोट सुन मेरी और एक कमजोरी है मेरा घुसा मेरा अक्रोश बचके रहना तू मिका है बेटा मैं तो बचके रहूँगा लेकिन तू अपने घुस्से से बचके रहना भगवान कृष्णे गीता में कहा है कि क्रोधाद भवति सम्मोहा सम्मोहात इस्मृती विप्रमा इस्मृती ध्वन्षान बुद्धिनाशो बुद्धिनाशाय प्रणश्यती बुद्धिकनाश्वाय समझा नए तू देज़ इस नौट अलस्टाइम अम सर्प्राइज यू डूंट रिम्मबर अनिधिन अट अल बोले यार इसको कुछ तू बताए बिना इविदेंस के मिया किसा आर जाएंगे Maya, he's right. We really can't do anything without evidence and please try and remember at least something. Maybe at least where they kept you. I don't remember what happened. They took me to Cal. I don't know what happened. I can't do anything to do. याँ बारे कर लो टाल आजाए टाल टाल पैज चल दी राल ठांक्यू भाई मेरे लेक्या आया वह च्छोट्टा सा काम नहीं कर सकता है मेरा छोट्टु तो एक निए ले ले लाए ना तो मैं जाऊँगा पहले है थो चुप लगा मैं हूं मैं जाऊँगा पहले पर दीक नहीं करना भाई अले चार कोई भाई ने तो पुटी तरसे I don't know what was going on. They raised me by hand and they took off my trash. You're a good person. Hey, give me the money away! लग्र बढ़ी है! लग्र देखा अर्मिर ने यह पुझे निए! लग्रोच बना था प्रचान, वे दुट ने बॉट। भी जाल तो बचाए है? देखो, मशली कब पकड में आती है जो इस बात खान खूल के सुन, जो बोला है वो करने का प्रणाम भईया जी आप आंडे बोलो उसे शुना मकरंध है ना मक्या अभी अभी हाँ है आप एक काम की जिया जल्द से जल्द फोरन यहां आजाई है मतलब अरे यां मतलब यां अरे यहां हां व बालकनी के शामने चाहिकी डुकान पर मैं और तम भी आपका इंतजार कर रहें आम आरहा है बाइक है ना तुम लोगों की ता स्चिव भरवा दिया फूल टैग का चिंदा करने की कौन और टेंसन नहीं आए यह जासू सी की काम ह यह बड़ी फूर्थिजी कहा रहा रहा हो का है ना भाया जी सब आपी का अशिरवाद है। प्रेशाल अशिर बार, आपी फोन राको दो ही अचिए बही हाँ ई लाव रेदर कित अपुकि गड़े अरव तो का करे शाला खूबचे कुला टिकाई बाइठ है पठाय किसका पीछा कर रहे है अगर पठा चल जाए ना तो बाइगार की किसम पूले पेट्टी लाटे पड़ेगी कभी पूला टी का के बैट ने पाएगे बता रहे है पाट करता है शर्जी आ गई शर्जी आगई अच्छा वाच्छा जल्दी आ गईisin कि अगया कि बन्हें कि रहाम बनी कीछं कर तोlington कर दोई मध्या कर झार रहे항 थेंटी अगली पार सीना god अम्मा के सब अगर अगली बार हुआ ना तो जिन्दा नहीं बचेगा तुम हाँ भाई पड़ी जी क्या चल रहा था यहां बैट काम ताड रहे थे लग्टा अबू जाने वाला है किसी को शक तो नहीं हुआ ना किसी को बिल्कुल शक नहीं होगा इसलिए हम यहां बैट के च सब्सक्राइब का भाई कितना हिजाब हुआ इनका दोई पार्केट सिग्रेट और तीष्ट चाहे थाइस और प्यक्सिग्रेट वा और डेड़ सब्सक्राइब चाहे टोटल चाहा सुर्पिया है तुम को यहां पर निग्रानी करने नहीं रहता है चरने के लिए पॉइंट आपके जाओ के कहां लोटके तो यहीं आएंगे मेरे पास चाहे पलावाई तरनल्टे अरकभी तरनल्री है तरja सुर्ण्परेश प्यूट के नहीं बेर Baris एप जो ज़ा दो लाएं पापोजी छोड़ दोना चाड़ी उतार अरे मूड होगया मेरा पापोजी आप जो कर रहे हैं वह गौर पाप है Jimmy और हम किसी की बीबी है लगाऊँ आप इस हराम खूर को भीमारा तो किस बगड़ जाएगा तेरा पती मेरा गुलाम है और गुलाम की हर चीज मालिकी हो ती है जोड़ दो ना इस बहुत दर्द हो रहा है बहुत दर्द हो रहा है यह दर्ग मेली देखा जाती है दर्ग क्या है अरे मेरा दिन्नू इधर बैटा है तू रो रहा है तू अरे तेरी बीवी क्या मस मैं मालूम है हां मसा दे दिया उसने तिल खुश कर दिया देरा फिर आओंगा मैं ठीक है छाल रखना उसका कि में अगा वह तुम को तो मर चाहिए ओश आप कहां चले आए याप और आप को ने और किसे मिलना और आपको अंदर आने किस ने दिया अरे जादा फन फनाओ मत्यार शांती रखो पता चल जाएगा तुमको इस जनम से मुक्ति चाहिए ना कि क्या बोल रहे हो साब आप मेरे कुछ समझ में नहीं आ रहा और साब मेरे साब लोकों को पता चल गया ना तो मेरी चमडी उदेड़ देंगे आप क्रिपा करके बाहर जाए तो क्या फारक पड़ेगा तेरी चमडी तो बेश्रम है उसके अंदर बहने वाला खोन भी बेश साली मर्द बंता है भी जब मक्या तेरी बीबी के साथ सो रहा था बलातकार कर रहा था तब और एक जैसे डेलीस पे बैटके रो रहा तो इसको कहते हैं और प्यार ऐसे नीच आदमी को पिटता देख बचने चलिया ही तेरे को प्रवर सही का साव अपने हम को अपनी जयान की फिक्र नहीं है पर वह साले अमरी लच्चु को जान से मारने की दमकी देते अप नहीं सहींगे साब साब हमें हमरे इज़्जत की परवार नहीं है लेकिन डरते हैं डरते हैं तो कोई इस बात से तो लोग हमरे मरत को मार न डाले साब आप कोन है और यह सब कैसे जानते हैं कि आप पुलीस है साब वकील है वो हरामी मख्या और उसके भाई नाना के खिलाफ एक विदेशी लड़की के साथ बलातकार करने का केस चल रहा है आदालत पर हैं क्या तुम बता सकते हैं कि मख्या किसी विदेशी लड़कियों के लिए के यहां आया था हां साब दो दिन तक वो गोरी में यहीं थी साब आदे वकत तो रोती रहती थी और आदे वकत सोती रहती थी कोनों कोनों इंजेक्षिन देते थे साब उसको और दो दिन तक बारी बारी से उसकी इज़त लूटते रहे साब पर साब हम क्या कर सकते थे हम छोटे इंसान है साब कमजो चाहो तो अपने स्वाब विमान की भी रक्षा कर सकतो और उस मक्या से बदला भी ले सकते हैं कैसे साफ ये बाद जो तुमने अभी मुझसे कही यहां पर इसी बात को अदालत में जैस साफ के सामने कह देना ये मेरा बादा है कि मक्या और नाना जिंदगी भर काल कोटरी में सड़ेंगे सरूर साफ उन हरामजादों का खिलाब हम कोट में गवाई देंगे साफ हम भी चाते हैं हों कुट्टे की तरह जेल में सड़े साले साफ आप बताओ कब देनी हैं गवाई पक्का पक्का साफ पल्टोगे तो नहीं नहीं साफ अब तो ज्यान भी चली जाए ना तो भी नहीं पल्टेंगे साफ ठीक है दो दिन बाद अदालत में पेशी है ठीक यारा वजय पहुंच जाना हो मैं दिजार करूंगा कि अरे भाईया अंदर से कहां से आ रहा हो सूसू करने गया था कोई प्रॉब्लम है लेकिन अंदर कैसे खुझे अरे तेरे सामने तो गया था अंदा है क्या ओड़के थोड़ी गया मैं अरे सथ्या एक कमाल का सुराग मिला है अरे बताता हूं ना यार मिलके बताता हूं तुम देशी अड़ा पोँचो तुरंद कैसा है घंशाम ठीव हूं सर पैचाना नहीं अरे कोट में मिले तेरे अभी हाँ पैचाना कितने पैसे लिए तुने जूटी कवाई देने के लिए क्या बोलने साब हो अपने जो देखा वही बोला जूट थोड़ी ना बोला पता किया मैने तेरे वारे में तेरी एक बैन है ना कल को यह हरामी तेरी बहन के बारे में इसा बोलें उसके साथ ऐसा करें तो पैसे लेकर बदल जाए ला तेरी वाशा साले घटिया आदमी अपनी बेहन की इजद दूसरे की लड़की को को ही जद नहीं अडे अडे क्या हो रहा है ऑगाई क्यू मार रह इससे क्यू मार बतलब पूछी इससे चंद पैसे की खाथर साले जूटि कभाए दी एक अच्छी भली लड़की को बाट्च आड़ी जड कुछ मिलाया था और इसको बेहशी की आलत में लेके गये थे बस इतना इचान तो सर बागे मुझे कुछ नहीं पता सर जो तु इधर बोल रहा है कोड में बोलेगा अगली तारीक पे बोलूगा सर इधर देख बोलूगा तो नहीं नहीं बदलूगा सर पक्का पका सर तो किस दुगा सर बनाने वह मैं की सालाव कुतर अगे डेख ये नान्या Х कि वो दो टके का वेटर घंशाम हमारे खिलाफ गबाईदेने को तैयार हो गया है उठा लेते हैं इससाले को टेंशन नहीं लेने का तु तु जा और उठा ले उस दो टके के नाली के कीड़े घंशाम को और नानिया तु अपने लॉंडे लेकर जा और उड़ा दे उस सड़क्छा बकील को और वो साला सुवर कौन से गटर में पड़ा है अरे खोल अरे खोल ना अरे खोल जल्दी खोल अरे खोल जल्दी खोल अरे खोल बोल काका वो फोन नहीं उठा रहा है अब जाओ यहां से अरे अरे रहाई अरे शॉर्ण गोलाए मां जल्दी खुझा और यहां थरा यहां अरे अरे जाते ही नुचु फॉर्ण हुझा आज़ कि मूल यह नहीं ठीजि़ भी कूल दिए दो दोस्यां नहीं जोरी अ मुड़ित अग़िवें चल्ल्टोर्य आज़ान अर्छ ज़िए आह्टी कित? कोते हैं? मैं सांट हो झात है? यह देखता हो यह सबता है को पूझ यह टयां है यह बहन घता, अब चाने सबेग जोड़ है शायर जbok आयए हो दो है यह आधे इस का फूब भीले है इस शायरी प्रम दो दोड़े है यह यह. यह माराइ! एडिकल निकल! योने निकल! या खुदारा माफ कर या खुदारा माफ कर मेरा मेरा इंसाफ कर या खुदारा माफ कर या खुदारा माफ कर या खुदारा माफ कर या खुदारा या खुदारा या खुदारा क्यों फन्ता है समन्दर सीने के इक कोने में क्यों फन्ता है समन्दर सीने के इक कोने में खाके गर्दिश ख्वाइशें अब आग बहती रोने में आग बहती रोने में या खुदारा माफ कर माफ कर मेरा इंसाफ कर मेरा इंसाफ कर या खुदारा माफ कर आखुदारा इंसाफ कर ने रोने में या खुदारा माफ कर इंसाफ कर आखुदारा आख तैस शुरज गलत इसा से निकला पटिल सितापती साब आये हमें मिलने हमारे पुलीस टेशन में और अरे बोल दिया उता जीब भीजवा देते मैं अठखेलियों के मूड में नहीं हूँ वाग्डे साब आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि मैं यहां क्यूं आया हूँ और मैं भी बहुत अच्छे से जानता हूँ कि आपको पता है कि सत्या देश्मों के मडर में किसका हाथ है पर आप कुछ करेंगे नहीं आप सरकारी नौकरी बजाने से ज़्यादा उस मंत्री की नौकरी बजाते हैं देखो सिता पती सोच समझ के बात करना तुम मेरे पुलिस टेशन में आके मुझ पर ही तोमत लगा रहे हो और ही सत्या देश्मुक की बात तो खसके लिए है और किसी के साथ उसका पंगा है सिता पती सोच के बात करने का काही ही बुलतो है देखो इन्वेस्टिकेशन हो रहा है जल से जल कातिल पकड़ा जाएगा अब मुझे एक्स्क्यूज देंगे आप अरे अस तो है क्या हुआ मैंने के जोग सुनाया जोग ही तो है मतलब यह कब तक तुम एक्स्क्यूज लेते देते रहो गया कभी तो यह चापलूसी की पीपरी बजाना बंद करो पुलिस की वर्दी में तुम इंस्पेक्टर कम और मंत्री के बंगले के बाहर खड़े अरे तो अन्डूटी पुलिस आफिसकर को असौल करने के जुर्म में अंदर डाल दूंगा और धो दूंगा अच्छा है तु असौल्ट करने के जुर्म में मुझे अंदर डालेगा और धो डोई गा दोडालोंगा वर्दी बचेगी तब ना मतलब टेबल के नीचे देख ह क्या है एन्वलप क्या है इसमें पैसे क्या है यार वागले साब आप रिश्वत ले रहे हैं रिश्वत वो भी मुझसे वो भी अजार रुपे ए फसा मता मुझे सिर्फ अजार रुपे की होकाते आपकी कमाल है विजिलेंस का आद मी बाहर है बुलाओ उसको यह सही नहीं कर अच्छे खासे इमानदार आद्मी को भ्रष्ट मत करो गाले क्योंकि इमानदार आद्मी जब भ्रष्ट होता है ना तो नसले नष्ट हो जाती है कि अबे छोड़ ना मेरे या आगे ना फ्रंट पेश पर बन गई अबार के अटलाइस मना किया था मत बड़ा इस पचले में मत बड़ा मगर नहीं समासेव का कीड़ा काट गया था करती रहना समासेवा उपर पैट कर्ण सिटप्ः झाल ना थे का पारोड पार न वा वा एक कि अगलाइस में में मत अुक्स घर एक्षर नर्ट थासराइड फाल जार खरा था मत जर रहा तहुम एक है टीक है एक प्रट्ट अंदर में बती किक मारा यह घंध्या का फून आया था दिन दयाल गवाही देने जा रहा है बुरी खबरी ले गया करहने शार भागे आज़ देख रहे छगनिया देख यह साल है हमारे टुगड़ों पर पढ़ने वाला कुट्ता हमारे उपर भूंकेगा आप एवाओ काई साल आखर बात क्या है वो साल हराम खोड दिन दयाल हमारे खराब गवाही देन जा रहा है काम को आख़ा देख यहारा है काम को आख़ा देख यहारा है अजांड़ों को देख बादख कुछ तो गडबले खोड़े है इस में गवाई देनी की बात पता चल गई है अब हम दोनों की खेर नी है लची अब कुछ प्लियों तू रशो इसे बार नी निकलना तरवादा खोल इन्हों तरवादा खोल इतने सारे लोग और तूम अकेले एक कुट्रया खोल एक काम करते हैं शिवन उनकी पैर पकड़ के तो क्यो न शालों को मार कर मरें एक का करे रहो इस बाच कर रहो इस बाच का कर रहो इस अग्ट का इंच्जाम अमरी अरून को तोके मामा इधर देख दाव लची अग्टी माँड़ देख ता हम लची हमको माफ कर देना हम थोग को बचाने पाए पर वाधा करते हैं कि अगले जनम में आदर्श पती साबित होंगे तुम्हारे लिए पर इस जनम के लिए हमको माफ करते हैं कर रहे हो समय सांसे मेरे लिए अधसपति थे और हम यहीं चाहते हैं कि अगले जनम में तुम ही उमको मिलो कि अधिनु दर्वादा कोल एक तो चीर दालूंगा तेरको एक थामना है एक दिनु देख मैं मैं तुझे माफी देला दूंगा चुप चाप दर्वासे को अरे मामा असा इकनार नाया साला इसके आखो के सामने इसका वीवी का गेम बचाता हो देखना हें दो चुप बस्वादा करता है अगरमरी लच्छी कि खिलाब एक शब्द भी बोलाना तो तेरी एच उप क क्या रहे है है भांग बी रखिया तुने ास तूगैदा थिनू एधरादा थोड़। तोड़। तोड़। तोड़ के दावसाला तोड़। ते नहीं ना मर्दा ना मर्दा ऐसालिए फॉल ढटाना कूछ पुल पॉल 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 एक परसेंट बन है एक परसेंट बन है एक परसेंट और मेरा बेटा तीस परसेंट बन है दर्द मैसूस हो रहा है हो रहा है और तु कहता है सिर्फ तीस परसेंट सिर्फ तीस परसेंट हां उसका दर्द मैसूस कर जो करना जल्दी कर नहीं तो तुझे और तेरे इस अस्पताल को चला दूँगा हंडर परसेंट जाब सर सब ठीक हो जागा मैं बात करता हूँ आप आराम से बैठिए काका काका क्या हुआ बाबा को बेटा नहीं रहा तेरा बाबा फिक्र मत कर मैं हूँ मैं जिन्दा हूँ अभी अभी नहीं नहीं बाबा बाबा लोкий, अभी कि अभी कर दो और में तो सिक्क ही जाते है नहीं है अब डियाल गए लेइन चाल कई फीदिनदी वह से नहीं अपी अफ टोंशima मैं दिन्दियाल भाई को बोल के आई थी हाँ श्रेटी सब सीतापती शुक्ला बोल रहो अरे वो आपका वेटर नहीं पहुंच नहीं पहुंच नहीं पहुंच नहीं लापता है हालो हालो लग्रियाज अगली बार ख्याल रखियेगा प्रोसीट प्लीज थैंक यू यू रॉनर इस केस की पिछली हरिंग पे मैंने आपसे मौलत मांगी थी कि मैं इस केस से संबंदित कुछ और गवाह और सुबूत पेश करना चाता हूं आपने मुझे मौलत दीस का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुबूत और गवाह मिल गए थे आज मैं कुछ गवाहों को पेश करना चाता था जिन में से इस केस का सबसे एहम गवाह घंशाम जो देशी अड़बार में वेटर का का काम करता है उसका कहीं कोई पता नहीं है जबकि कल शाम तक वो बिल्कुल सही सलामत था और यही हाद मेरे दूसरे गवाह के साथ हुआ दीन देयाल जो जोशी जी के फार्म हाउस में केर टेकर का का काम करता है वो भी गयाव है मुझे इस बात का पक्का यकीन है, यूर ओनर कि इन दोनों गवाहों को अदालत में आने से रोका गया है यूर ओनर मेरा काबिल्दोस केस को बटकाने का कोशिश कर रहा है तो सबुत नहीं है तो उटपठाग बातों को जोड़ने का कोशिश कर रहा है जिस दिन दैल का बात ये कर रहा है, कल रात को साइलेंडर ब्लास्क में उसका मौत हो गया, वहां का पुलिस उसका इंक्वाइरी कर रहा है, ये उसका एफाइर है, और गंचाम वाइटर की जो बात की, उसने फर्स्ट एरिंग में गंचाम बोल चुका है, कि ये वाईदेशी लड़की मेरा क्लाइन के साथ अपना मर्जी से गया है, सर रिपोर्ट है, जस्ट गिव सर रिपोर्ट है, जस्ट गिव सर लेकिन कुछ लोगों के नामन्जूर है, इसलिए उसको गाइब कर दिया है, यही हाई, दीन दयालों सत्या का हुआ है, इन दोनों को अपनी जान से हाथ दोना पड़ा, कैसा ने आए है, ये बड़े लोग सिर्फ ऐसे सच को पसंद करते हैं, जो इनके पक्ष में खड़ा हो, लेकिन अगर कोई सच इनके ख़लाफ खड़ा हो जाता है, तो उसे निस्तनाबूत कर देते हैं, हमारी जिंदगी अख़वार के जैसी है, जैसे आज का अख़वार, कल रद्धी हो जाता है न, ये और ओनों, मेरा काबिल दोस्ट फाइलसफी की बात कर रहा है, कोल्ट को फाइलसफी नहीं, ठोश सबूत चाहिए, और ठोश सबूत नहीं है, तो हमारा जिन दो केसे का आप जिकर कर रहे हैं, उनका इस केस के साथ प्राइम अफ़शी कोई लेना देना नहीं है, और अगर हो भी, तो वो पुलिस की जिम्मेदारी है, वो इन्वेस्टिगेट कर रही है, और अगर आपके पास कोई ठोश सबूत हो, तो अधालत के सामने पेश की एक मिनिट, यौर ओनर, इसमें एक वीडियो है, इसे मैंने खुट शूट किया है, इसमें मकरन जोशी दीन द्याल की पत्नी लच्छी का बलातकार कर रहा है, अंदेरा था, वीडियो साफ नहीं है, लेकिन उन दोनों के बीच में होने वाली बात आप साफ सुन पाएंगे, ये वीडियो मैं दालत में पेश करूँ, इससे पहले मैं चाहता हूँ कि मकरन जोशी को वेटनिस बॉक्स में हाजर किया जाए, यौर ओनर, मकरन जोशी ऑस्पिटल में है, उनके कार का एक्सिडेंट हुआ, 50% वो जल गया, मेडिकल रिपोट है, और चगन पाटेल का देह अहरत की बात ही, यौर ओनर, इस केस से जुड़े हुए तीन एहम गवा, या तो गायब हो गया, या जल गया, या मर गया, ये कोइंसीडेंस नहीं हो सकता, ये एक शणयंत्रे, आय अबजेक्ट, आय अबजेक्ट, वार्दात हो रहा है, उसका इस केस के साथ कोई रिलेशि नहीं कर रहा हूँ, मैं चाहता हूँ कि वे सारे गवाह एक बार फिर अदालत में पेश किये जाए, मिस्टर सीता पती, कौट ने आपको पहले भी ताकीत की है, कि जो ठोज सुबूत है, उसी को पेश किया जाए, और इधर उधर की दलील करके, कौट को गुमरा करने की ये मकरन जोशी का वीडियो अदालत में फोरण पेश किया जाए, बाबुजी आप जो कर रहे हैं, वो गोर पाप है, और हम किसी की बीबी हैं, एक चुपर ज़ना हुआ, ना पती, तेरा गुलाम है, और गुलाम की हर चीत बालिक की, बाब चोर दो ना, बहुत दर्द हो र और इसके साथ दुषकर्म करने वाला वेक्ति कोई और नहीं मकरन्द जोशी है, वा, वा, यूर अनर, I would like to praise my dear liar friend, sir, is it some piece of cinema, but prove क्या करना चाहते हैं, या किर में, prove, मतलब अलग अलग किस्तों को एक बना के, जा तक की वीडियो है, बादा से वीडियो है, you cannot see anything, yes, the other aspect of it is the Vice, Vice is matching my client, Vice, but sir, Vice can be achieved with a cheap mimicry artist, sir, can I request my assistant, Anand, to come in whiteness box, objection your honor, Anand, का सिस के से कोई अलुक नहीं, मैं मानता हूँ का तक का कोई अलग नहीं, लेकन, इन्ट का कोई तालुक नहीं, लेकन, in the interest of arriving at the truth, at least let's give him a chance, पाइशन्स इस दवर्चु माइ फ्राइन प्लीज सर्कार चुनती है बाद में सरकार इंको खाती है ये सरकार को खाते हैं दोनों एक दूसरे को खाते हैं ना पाटेक है अबजेक्शन ये अन्यों ये कोई फिल्म की शूटिंग नहीं चल रही है याइश्टर मुठ्विट्व और ये विद्र रूप सुन्दर दिखा कर मुझे बहका रही है मुझे कहती क मेरा केस ले लो जासाब मैं तो परिशान हो गया हूं इसका केस लेकर मुझे केस नहीं माइलोड, यह मोहले का चीप मिमिक्री शोड नहीं है, अदालत है, और एक बहुत गंभीर मामले के उपर कारवाई चल रही है, यह बात मेरे काविल दोसको समझनी चाहिए. I am really sorry for hurting him, my assistant had a real more, more enthusiasm, I am really sorry about it, पर पॉइंट इतना है, sir, कोई भी किसी की भी आवाज निकाल सकता है, तो वो वीडियो में भी, sir, जो आवाज है, वो चीप मिमिक्री अर्टिस्ट का है, मेरा क्लाएंट, मकरण जोशी का नहीं है, यह बात वीडियो इस वीडियो इस वीडियो Overruled Mr. Seetapati, अदालत ये आदेश देती है कि इस वीडियो को फॉरंसिक लेबारटरी में ऑथेंटिकेशन के लिए बेजा जाए, तो एंड दिस मैटर, वन्स इन फोर रॉल, इस केस की अगली सुनवाई, अदालत दो दिन के बात करेगी, अदालत दो दिन के बात करेगी, अ हैरान हूँ, परेशान हूँ, तीरी बे तुक्की बातों से मैं बेजार हूँ ये आलम है जो तनहाई का, है रंजे असर तेरी ये सौधाई का, है जिन्दगी तु भी कभी, दिल की बात सुन ले मेरी ए जिन्दगी तु भी कभी, दिल की बात सुन ले मेरी तुझ से की है मैंने, कितनी गुजरश, अश्कों से लिखी है जी मेरी की खारिज ए संग दिल जिन्दगी मान जा, ना कर मुझ से ये दिल लगी ए जिन्दगी तु भी कभी, दिल की बात सुन ले मेरी खाहिशों की भीड में दिल धूंडे है ठीकाना उमिदों की थपकियों का, हो कोई सिरहाना है हम सफर जिन्दगी साथ चल, मुझ को है अब तेरा बस तेरा एकबार है जिन्दगी तु भी कभी, दिल की बात सुन ले मेरी शेटी से मिलने आया था ताकि घंटाम का कुछ पता चल सके अस साले हराम खोर, ताकत के सामने पढ़ जाती है सके सेले पट्टु, पढ़ गए? जोशी को थेक्क, पढ़ गए? माइंड तांग, okay? I mind everything अरु, उस दुन तु तुम बढ़े शेर वन रहे थे, घंचा आपके पीछ बढ़ेदी को वोलो, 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 पर आवी, अभी अभी, पिट्रे से Peter, Kiran, इसको बार करगो इसको पार कर गो पड़े यह ले ओ-ले यह टिपने नए यादा, कि अगग क्याले ज़ित मेरी झात लगाती सड़िये च्याअ हमत तुम्हार ल जज पाहण की ज़ि भी कात डली ज़िस मालो में ख्यवां-च्याशिव दिल्लिकट भी साबुन अविडिये यह अ विण है कारियी ऱ्या ज़िए तक रहूट शड़े ऊद कर degree अरी वे फुर्दा बेखादा राजी है व्हादा रहा हुवज है लेड़ हम लेखा राज़ अर्था व्हादा राजैं लिए ट्म्भी पार रा ये? अर्था है क्यों मेंड़ रिष्टाप्टी लेड़ अर्थेड़ी नदोटी उर्षादी यह रटेड़ी sorry sorry क्या बोलती है हाँ भाइटिंग बाइट बाइट पीपल भाइटिंग वेर? अबड़ेशे अठबार बाइट बाइट वेटी शुबड़ों अबड़ों वज दूबड़ों यहाँ बाइटी को विगो विगो बाइटों इस इट बढ़े, बढ़े, बढ़े बढ़े, बढ़े चलो बढ़े, इतनी रात का एक ठंड में भाहर बैठे हो, सोएंगे नहीं का नेंद कैसे आएगी पांडे कल कोड का फैसला है और मैं जानता हूं कि फैसला क्या होगा ये स्वाब इमान की लड़ा ये बंड़े कुछ भी हो जाए ये हराम के पिल्ले जेल जरूर जाएंगे वो, वो कैसे भाया जी पता नहीं, कैसे मगर जेल जरूर जाएंगे जेल जरूर जाएंगे आज माया जॉंसन केस की आखरी सुनवाई है और इस केस को लेकर आज आम पब्लिक में एक जिग्यासा बनी है लोग इस फैसले का बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं ये फैसला हमारे भारत मी न्याइपाली का सिर्षिष्टी से भी एहन है आज केस की आखरी सुनवाई है देखते हैं उत किस करवत बैठता है सर्साथ प्लीस अमें जो कुछी केना एंटोर्ट में कहीं सर्साथ प्लीस संया थी एप्लीस सुष्टी बूलिये अट विलिंगले विलिंगली विद दें नो, आम नाट समह आर मैं मैं व्लीज जैसा कि अभी अभी देखा मिस मया ने का यहां एक आप प्रीजिव के साथ नहीं गई ते I understand what you are going through Maya I promise you that those rapists will go to jail for sure Cut Please be seated Proceed please Dear Honor, I want to post this report in front of you. This is a foreign report in front of the video, which I have posted in front of the court. प्राइपट में लच्छी का मौत हो गया है तो उसका आवाज का पैच्छा नहीं हो सका और दूसरी आवाज मैरे क्लाइंट मकरन जोशी से मेल काता है लेकिन वाइडियो का क्वालिटी इतना कराव है कि वो मकरन जोशी है यह कंफर्म नहीं हो सका आल इन आल यह जो वाइडियो है यह पुक्ता सबूत नहीं माना जा सकता है इस केस में तुमिस्टर सीता बदी प्रोर्ट प्रणाव जजम्ट यह वाइन शब्मिशिंट यह स्ब्मिशिंट यह स्ब्मिशिंट्ट्र यह रहॉर्णूर् मैं सलीम शेख को विटनिस बॉक्समें पुलाना चाहता हूं इजाजद है कि अदालत को अपना पूरा नाम और पेशा बताई है मेरा नाम सलीम शेख है और मैं एक मॉडल को आडिनेटर हूँ बोले तो फिल्म अनिस्ट्री और एड एजिंसी के लिए नए नए लड़किया सप्लाई करता हूँ अरे भाई गलत मत समझो फिल्म के शूटिंग के काम के लिए ठीक है समझ गये क्या आप सामने बैठी उस लड़की को जानते हैं हां माया इसका पहला ऐसार में नपूर नहीं दिलवाया था कोई टेल्विजिन शो के लिए था हाय माया और प्लीज सौरी जज़ साब कोरट में पहली बारा है इसलिए माफी चाहता हूँ क्या आप अदालत को बता सकते हैं कि माया कैसी लड़की है अभी अपन क्या बोलेगा साब आप ही देख लो ना बला की खुब सूरत है ऐसा उसन देखके तो अच्छे-च्छे इंसान का इमान भी डगमगा जाएगा मेरा मतलब य अच्छे नहीं है मैं आपसे यह जानना चाहता हूं कि इसका कैरेक्टर कैसा है चरित्र कैसा है आपको क्या लगता है माया रूपियों के बदले अपना जिसम बेच सकती है नहीं नहीं तोबब तोबब वकिल साब क्या बोल दिया आपने एक दिन में एक अमीर आदमी के शा कि यह दिन का वाक्या बताता हूँ आपको मैं जुम्मा का दिन था शाम को इसने मेरे को फोन किया सलीम कहना खिलाएगा क्या कि इन दिन से मैंने खाना नहीं खाया अगर चाहती नहुस वक्त किसे के साथ भी चली जाती और साल भर का काम कमा लेखी अब सोचो साब भूका रहना पसंद किया इसने लेकिन कलत नहीं किया और मैं जहां तक बोल सकता हूँ कि माया जिसम फिरोशी जैसा घटिया काम करी ने स कि आइसा गवा उन्होंने पेश किया मेरे आख में एकदम हासु आ गया है लेकिन अभी भी सवाल वही रहता है कि माया जी जिस सोसाइटी में रहती वो लोग कम्प्लीन किया है उसके घर में देर रात तक पार्टिय चलती रहती है फाइरेंगी लोग पढ़े रहते हैं तो उसका जवाब क्या मेरा दे सकता है काविले दोस्त यौर अनर मैं भी अपने काविल दोस्त मुत्तुस्वामी की सोच की दाद देता हूं इन्होंने तो प्रोस्टिटूशन की परिवाशाई वदल दी इनके हिसाब से हर वो लड़की जो फैंसी लॉंजरी पैंती है प्रोस इस्टिटूट है और विदेशी क्यों हर वो लड़की जो इज़त की दो रोटी कमाने के लिए अपने घर से बाहर कदम रखती है वो विश्या है मैं आपको एक तस्वीर दिखाना चाहता हूं जो मेरे मुद्दे को बिलकुल साफ कर दे और ये मुथ्थू स्वामी जैसे की पिछडी सोच का ही नतीजा है जो आज दुनिया भर में लड़कियों को अपना आक्रोष प्रदर्शित करने के लिए ये तरीख आक्तियार करना पड़ रहे हैं इनका इस आर्गिमेंट से ये तो साबित नहीं होता कि माया जी आच्छा चरित रिखिये और मायर अपना फैसला सुनाती है योर अउनर आप अपना फैसला सुना इससे पहले मैं अदालत में कुछ कहना चाहता हूं एक आम आद्मी के ऐसियस से क्योंकि अदालत मेरे लिए मंदर है और कानून की किताबे धर्म गर्णत कहिए क्या कहना चाहते हैं जब एक लड़की के साथ बलातकार होता है तो सिर्फ उसके जिसमी नहीं रौधा जाता बल्कि उसकी आत्मा की आत्या की जाती है उसके आत्मसमान को कुचल दिया जाता है बलातकार सिर्फ लड़की का नहीं होता उसके माबाप पूरे परिवार का होता है लड़की जिन्दा तो रहती है पर एक लाश बन कर यूर ओनर हमारे कानून में श्रम्ता के बाद भी वो गुनहगार के दिल में खौफ क्यों नहीं पैदा कर पाता है बताता हूं पर्सो का अख़वार है जैसा इसमें एक आदमी ने एक नावालिक लड़की के साथ बलातकार किया था अदालत ने उससे सजा दी है लेकिन कब पचीस साल बाद मैं और मेरी क्लाइंट माया रेस्टोरेंट में बैठके खा रहे थी उसने मुझे पूचा कि सी था पती वह यूर लॉइस सो स्लीजी मैं सोच में पढ़के हैं मैं कैच अब आप देता मुझे लगा कि अदालत में आने वाला हर विक्टिम एक मुर्गी के जैसा होता है पहले हम उस मुर्गी को साफ करते हैं फिर प्यार से उसे हलाल करते हैं फिर उसके पंखों को नोचा जाता है फिर अपोजीशन अपने भद्दे भोंडे तरीकों से उसके उपर ताने के मसाले डालता है और फिर उसको कानून की धीमी आज के उपर पकने के लिए रख दिया जाता है वो पकती रहती है, पकती रहती है यह है अपना कानून The Chicken Curry Law कानून में समस्या नहीं है योरान समस्या हमारे सिस्टम में है हमारे सिस्टम में एक गुनागार को बेगुना साबित करना बहुत आसाल लेकिन एक बेगुना को बेगुना साबित करना Impossible मैं आप से पूछता हूँ क्या तुम कभी अपनी मा बहन या जवान बेटी से पूछोगे कि फैंसी लॉंच्री बहन कर आज वो किस कस्टमर को रिजाने जा रही है हाँ That's all your honor यह अदालत आपकी भावनाओं की कदर करती है मैलाओं के प्रति आपके जो विचार है उसकी प्रशंसा भी करती है लेकिन यह अदालत है और अदालत में फैसले भावनाओं के बहाव में आकर नहीं किये जाते ठोस सुबूत और गवाओं की गवाई पे होते हैं मिस्ट माया जॉंसन पे मिस्ट मुथ्धू ने आरोप लगाया है कि वो एक कमर्शल सेक्स वरकर है लेकिन इस बात का एविदेंस कोर्ट के सामने नहीं आया है इसी लिए इम्मॉरल ट्राफिक आक्ट नाइटीन फिफ्टी सिक्स के तहप उनके उपर ये चार्ज स्टैंड नहीं करता दे कॉर्ट इस कन्विंस्ट दैट मिस्ट माया जॉंसन इस नॉट असेक्स वरकर अर कैरेक्टर कैन नॉट बी क्वेस्टिन ना कमिंग तो दे वेइन केस डिया ने रिपोर्ट से ये साबित हुआ है कि मिस्ट मॉकरन जोशी और नाना पाटिल ने मिस्ट माया जॉंसन के साथ संभोग किया है लेकिन मुद्दे की बात ये है कि क्या ये संभोग उनकी मर्जी के खिलाफ था इस बात का कोई एविडिंस प्रॉसीक्यूशन सब्मिट नहीं कर पाया है उल्टा ये बात सामने आई है कि मिस्ट माया जॉंसन ये दोनों अक्यूस्ट को अच्छी तरह जानती और पैचानती थी और अपनी मर्जी से उनके साथ गई थी और जब ये कथित रेप हो रहा था तो वो सेमी कॉंशियस थी ड्रग्स की वज़े से लिहाजा ये अदालत मिस्ट माकरन जोशी और नाना पार्टिल को शक की बिला पर बलातकार के इल्जाम से बाइज़त बरी करती है साथ मैं पुलिस को ये आदेश देती है कि मिस्ट माया जॉंसन की एक थरो और डीटेल मेडिकल एग्जामिनेशन हो ये जानने के लिए कि क्या वो एक habitual drug user है या नहीं और अगर हो तो उन पे योग ये कारवाई की जाए जिरा के दौरान मिस्ट मुथ्व ने ये इल्जाम लगाया है कि रेप का चार्ज एक आफ्ट थॉट था ये जानबूज के काइदे को ट्विस्ट करके लगाया गया था इनके क्लाएंट से पैसे एंटने के लिए ब्लैकमेल करने के लिए ये ये फ्री तो फाल चार्ज इन अनदर कॉर्ट विदिन दे लाव लिमिटेशन मिस्टर माकरन जोशी और मिस्टर नाना पातिल ये ये फ्री तो बस्केस साथ बाइस आतिल को अगाया था ब्लाइस देख दोचार्ट कॉष्कर दिया तुने आपकिल साय थैंक्यू में बहुत खुश है तो आप अंगले पे शाम को कुछ अच्छन साम किया तेरी यह पानी जैसा केस है मेरे लिए पानी जैसा मिलता हूं मैं फिर शाम को अपका सर आज आपने केहम केस जीता है इसके बारे में आप क्या कहेंगे इसके इसके बारे में क्या को वह देखिए हमें अपनी कानून विवस्ता और सव्विधान पर पूरा भुरोसा है कमजोर केस था जूटा केस था मेरे बच्चे ऐसा घिनोना काम कभी कर ही नहीं सकते है और आज जो है कोर्ट में साबीत भी हो गया है मंत्री जी बाजाई हो कि फेक्स मैच जीतने के लिए एक बात बता जोशी यह जो लॉंडा है तुमारी अपनी मेहनत है या किसी और का प्रसाथ नहीं मेरे को डाउट इसलिए पूछ रहा हूं तुमारे उपर नहीं तुमारी बीवी पर अरे कहीं ऐसा हो कि उसने इस हरामी को पैदा करने के लिए किसी बावा अवा का ले लिया हो आशिरवार इसको समझाते बाबा मैं बोलता हूं इसका डीने टेस्ट कराई फरजी नि एक वकील के ऊपर मीडिया के सामने कोड़ प्रमाइसित में हाथ रणाने का मतलब जानता है चल साला सेक्शन 352 चे मैंने के लिए अंदर जाएगा तेरा मंत्री बाप भी तुझे नहीं बचा पाएगा कुट्रिया सालिया हाथ नहीं लगाएगा कोई बाभा आज तुझा टो करना है एकनार यह जो मेरा हालू अना इस कुत्रे के वजे से हुआ है मैं इसको नहीं छोड़ूगा बभा बभा या प्स्स्स्स्स्स लो पिलकुल छोड पिलकुल झाट सणवा कि अगर मैं चाहूं ना तो किड़े की तरह तुझे मसल कर रखतूंगा हुआ है हुआ हाथ में लेने से कुई मर्द नहीं हो जाता है गोली चलाने के लिए खुडदा चाहिए नपन्सक्ख जला फट्तो पूर्दार हवाती सम्मोह सम्मोहा सून्मोहा सून्स्मुटि इंधरम हुई सून्ति धंशार मुद्धिनाशो धिन आशार प्रनस्यति अवसार अवसार तेरे बाप ने अगर तुझे गीता पड़ाई होती न तो तेरी ये नोबत नहीं आती मैंने काहता तुसे कि तेरा घुस्सा ही तेरा नाश करेगा I kept my promise, Maya अग्धाई अग्धाई भॉल भोलेका मुले भॉलेका मुले भॉले का अग्धूस्थ मेरा काम आरतेस तु तैला ताई तो माला छुडेल बोलतो है चलो जाओ सब लोग खेलो जाओ खेलो स्क्यूस मी येस मुझे मिसमाय समिलना था आप दो मिनिट बैठी है मैं बस उनको भुला के लाती हूँ ओके थाइला बोलो नान आप दो आपने बेता हूँ thank you oh please have a seat um so miss maia I'm sure you know that by now state government has bestowed an award for your excellent service to society so what do you feel about it? I don't feel anything. I'm not doing this for any award. I'm just trying to move forward. Great work of Satya Deshmukh. And regarding to what I have to say, please ask them where were they when I was a victim? fighting my case? Where were they at that time? I... I really understand, Miss Maya. Would you like to receive this award? Ask them to give this award to themselves. Love and respect I get from people here is more important than any award. Please finish your tea and go. Miss Maya, please, last question. Last question, please. Please. In one of your article, you have said that India is a wonderful country. And you would love to take birth here if there is something like Rebirth is there? And do you really believe in our government's Magnificent India campaign? Magnificent India, I do. But then, show me. Rebirth has कि सब्धेता और सवबिमान की قیमत, जानदसे कहीं ज्यादा होती है। पर सीतापति मरकर भी जिन्दा रहते हैं हमारे ख्यालों में, सक्य इंसानी जजवातों में. क्योंकि सीतापति कभी मर नहीं सकते, सीता-पति मरा नहीं करते है। गुद्जान वादी लिए से सीटापधी लिए वादी में लिए ते में। वादी टेट जो पीजिए वादी जुदिता इस बारे ज्रीम एकान्स तृटा कान्स पर्षाएवा टेटा है जो मिलके तुम से हुआ, कोई दर्द है जो खीछे, रिष्टे ये दिल किसी छे है इतने तु पास चलती है सास ते डाले बास ओडे, चलू तेरी ही ओडे नहीं दिल पे जोर कोई डोर हमको जोडे है इतने तु पास चलती है सास ते डाले बास ओडे, चलू तेरी ही ओडे नहीं दिल पे जोर कोई डोर हमको जोडे दिल पे लिखा जिसको तुम ऐसी आयत हो सजदा तुम ही मेरा तुम ही इबादत हो हो राहत हो बरकत हो जीने की चाहत हो छोड़ू तुमें कैसे तुम मेरी आदत हो महकी हवाओं में चारों दिशाओं में अब तो दुआओं में तुम हो इस नाम दूं मैं क्या जो मिलके तुम से हुआ कोई दर्द है जो खीचे रिश्टे ये दिल के सीचे है इतने कुपास चलती है सास ते डाले बास ओरे चल तेरी ही ओरे नहीं दिल पे जोरे कोई डोरे हमको जोरे है इतने कुपास चलती है सास ते डाले बास ओरे चल तेरी ही ओरे नहीं दिल पे जोरे कोई डोरे हमको जोरे लोगा जोगा बयादा दोगा लोगा वाल